अगर आप Tarot में Occult में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज़ भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी सवाल, कोई भी डाउट आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये थर्ड जून से लेकर नाइन्थ जून तक की आपकी Tarot Readings हैं, Tarot प्रेडिक्शंस हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए एरीज आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पैशन इग्नाइटेड। इस कार्ड के लिटरल मीनिंग को देखें तो स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत एक पैशनेट एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। अब देखिए ये सब के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा, लेकिन अगर एरीज पीछे आप किसी भी चीज़ को लेकर बहुत एक बोर्डम, बहुत एक मोनोटनस एनर्जीज महसूस कर रहे थे, तो ये वीक आपके लिए काफ़ी एक्साइटिंग रहता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट सभी एरीज के लिए जो भी काम आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में कर रहे हैं, बहुत एक एंथुजियाज्म, बहुत एक एक्साइटमेंट आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। अपने गोल, अपने मकसद को लेकर एक मोटिवेशन भी रहती हुई दिख रही है, क्योंकि ये नंबर वन कार्ड है, कुछ एरीज के लिए हो सकता है कि कोई नई बिगनिंग या तो हो रही है या फिर आप करना चाह रहे हैं, या फिर रिसेंटली अगर हुई है तो ओवरऑल ही अगेन एक एंथुसियाज्म, एक्साइटमेंट आप महसूस कर रहे हैं। अगेन देखिए जनरल रीडिंग है तो नई बिगनिंग सब एरीज के लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए नई जॉब हो सकती है, कुछ के लिए नई टीम, नया प्रोजेक्ट हो सकता है, कुछ के लिए सिंपली पुराने काम करने के तरीके को आप चेंज करके नए सिरे से आप चीज़ों को कर रहे हैं, नए तरीके से आप चीज़ों को कर रहे हैं। तो जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक नई बिगनिंग भी इस वीक रह, रह सकती है और ओवरऑल ही आप बहुत एंजॉय करते हुए दिख रहे हैं, एक हैप्पीनेस, एक जॉय रहती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फर्टिलिटी का कार्ड है। क्या बात है एरीज, दोनों ही फ्रंट्स के लिए बहुत पॉजिटिव कार्ड्स हैं और ओवरऑल ही ये वीक आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए जो दोनों ही फ्रंट्स के लिए एक चीज़ कॉमन रहती हुई दिख रही है, ग्रोथ, प्रोग्रेस आपकी लाइफ में रहेगी, प्रोफेशनल फ्रंट में भी और पर्सनल फ्रंट में भी। क्योंकि देखिए फर्टिलिटी का मतलब ही होता है कि बहुत सॉइल फर्टाइल है और जब सॉइल फर्टाइल होता है तो हम बीज बोते हैं तो पौधा ज़रूर निकलता है। इनफैक्ट बहुत अच्छी क्वालिटी का पौधा निकलता है। और इस वीक पर्सनल फ्रंट में काफ़ी एक कंड्यूसिव, काफ़ी एक फर्टाइल एनवायरनमेंट माहौल रहता हुआ दिख रहा है। होता है ना कभी-कभी हम बड़ा एफर्ट करते हैं, बड़ी जद्दोजहद करते हैं और हमें हमारा एक पॉजिटिव रिजल्ट ही नहीं मिलता, पॉजिटिव आउटकम नहीं मिलता, हम बड़े मायूस हो जाते हैं। और कभी-कभी थोड़ा सा एफर्ट बहुत जल्दी एक पॉजिटिव रिजल्ट आउटकम देता है। तो कहीं इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में इसी तरीके की एनर्जीज हैं, आप थोड़ा सा एफर्ट करेंगे आपको एक पॉजिटिव आउटकम रिजल्ट मिलेगा, इनफैक्ट जल्दी मिलेगा। और पीछे किसी भी चीज़ के लिए एफर्ट कर रहे थे, बहुत मेहनत कर रहे थे, तो उसका भी एक पॉजिटिव आउटकम इस वीक आपको मिलता हुआ दिख रहा है। ओवरऑल एक कंफर्ट लग्जरी रहती हुई दिख रही है। अब देखिए कंफर्ट लग्जरी भी सब Aries के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा, लेकिन बड़े मज़े मस्ती में आप चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि फर्टिलिटी मदर एनर्जीज़ को रिप्रेजेंट करती है। तो कुछ Aries के लिए हो सकता है कि कोई फीमेल है या फिर कोई मेल भी है जिनकी फेमिनिन एनर्जीज़ हैं, बहुत केयरिंग नर्चरिंग है, उनके साथ आपकी ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट रह रही है, ज़्यादा इंटरेक्शन, ज़्यादा बातचीत रह रही है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए जॉय एंड स्टेबिलिटी का कार्ड है। अब देखिए गाइडेंस से भी बहुत ही एक पॉजिटिव कार्ड है, तो फिर से कहूँगी ओवरऑल ही ये वीक अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। लेकिन कितनी बारी क्या होता है ना कि जो भी अच्छी चीज़ें हमारी लाइफ में हो रही होती हैं हम उन पे फोकस ही नहीं कर पाते हैं। जो एक आधी चीज़ हमारे हिसाब से नहीं हो रही होती है हम इतना उस पर अटेंशन देते हैं, इतना उसको लेकर मायूस होते हैं कि हम फिर से मैं कहूँगी अच्छी चीज़ों को नहीं इंजॉय कर पाते हैं। और इस कार्ड का यही आपके लिए मैसेज है कि आप चीज़ों को एंजॉय करें, जो भी चीज़ें आपको हैप्पीनेस दे रही हैं उनको लेकर खुश हों, क्योंकि देखिए खुश रहना भी अपने ही हाथ में होता है। क्योंकि जब तक हम खुद से एफर्ट नहीं करते हैं तब तक हम हंड्रेड परसेंट खुश, हंड्रेड परसेंट तो खैर कभी भी हम खुश नहीं रह पाते हैं, लेकिन you know overall हम चीज़ों को नहीं एंजॉय कर पाते हैं। तो इस चीज़ का आप ख्याल ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए वीनस साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखिए कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एक्सेलरेटेड मोशन।
और इस कार्ड के लिटरल मीनिंग को देखें तो तेज़ी की बात करता है, स्पीड की बात करता है। इनफैक्ट मैं कहूँगी बहुत तेज़ी से, स्पीड से एक मूवमेंट के होने की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। ओवरऑल इन जनरल के लिए देखें तो पीछे किसी भी चीज़ में आप स्टक महसूस कर रहे थे, अटका हुआ महसूस कर रहे थे, या फिर आपको ऐसे लग रहा था कि चीज़ें रुकी हुई हैं, आगे नहीं बढ़ रही हैं, तो इस वीक उन्हीं स्टक एनर्जीज में से आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। बहुत तेज़ी से, स्पीड से चीज़ें आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, ये मूवमेंट, स्पीड, तेज़ी सब Taurus के लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगी। मैंने अभी आपको बताया कि ओवरऑल के लिए स्टक एनर्जीज में से आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप आउट ऑफ द सिटी या विद इन द सिटी या you know out of the country travel कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपकी मूवमेंट रह रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत स्पीड से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं और उनके साथ आप अपनी स्पीड मैच करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि बस वो ग्रोथ, वो प्रोग्रेस आपको अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चाहिए ही चाहिए हैं और उसी से ही रिलेटेड जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं आप वो ले रहे हैं, या फिर you know एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस इन जनरल ही आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक रह रही है। यानी कि जो भी हो रहा है आपको ऐसे लग रहा है कि येस, ये चीज़ें ग्रोथ और प्रोग्रेस की तरफ लेकर जा रही हैं। तो नटशेल में देखिए ये भी काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। कुछ Taurus के लिए ये भी हो सकता है कि जो भी काम आप कर रहे हैं उसकी डेडलाइन नज़दीक आ रही है और आपको ऐसे लग रहा है कि भाई बहुत स्पीड से काम करना पड़ेगा। तो देखिए सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर कर सकते हैं, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए ये वीक अगेन मूवमेंट, स्पीड, तेज़ी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में लाता हुआ दिख रहा है, ग्रोथ, प्रोग्रेस लाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए पॉजिटिव मूवमेंट फॉरवर्ड का कार्ड है। तो ओवरऑल ही Taurus ये वीक अगेन मैं कहूँगी एक मूवमेंट लाता हुआ दिख रहा है। प्रोफेशनल फ्रंट में अभी मैंने आपको बताया कि बहुत तेज़ी से, बहुत स्पीड से ये मूवमेंट रह रही है और पर्सनल फ्रंट में चीज़ें आगे अगेन बढ़ती हुई दिख रही हैं और यहाँ पे बहुत क्लियरली लिखा हुआ है पॉजिटिव मूवमेंट फॉरवर्ड। तो आप आगे की तरफ बढ़ रहे हैं और जब भी हम आगे की तरफ बढ़ रहे होते हैं तो एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस ही ये you know movement represent करती है। तो फिर से ओवरऑल ये वीक पर्सनल फ्रंट हो या प्रोफेशनल फ्रंट हो, एक ग्रोथ लाता हुआ दिख रहा है, एक प्रोग्रेस लाता हुआ दिख रहा है, जो भी काम आप कर रहे हैं, जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है उससे रिलेटेड। और देखिए मूवमेंट कहीं ट्रैवल को तो रिप्रेजेंट करती ही करती है, तो प्रोफेशनल या पर्सनल या फिर दोनों ही फ्रंट से रिलेटेड अगेन या तो आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर आप करना चाह रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है सिंपली ट्रैवल से रिलेटेड प्लानिंग हो रही है। ये ट्रैवल अगेन मैं कहूँगी विद इन द सिटी भी हो सकता है। होता है ना जब हम एक जगह से दूसरी जगह बहुत ज़्यादा जा रहे हैं तो वो भी कहीं एक मूवमेंट ही रिप्रेजेंट करेगी। कुछ के लिए out of the city, out of the country भी रह सकता है।
एंड यस, एक्शन इनिशिएटिव्स आप लेते हुए दिख रहे हैं अपने गोल, अपने मकसद को लेकर बहुत एक एक्टिव एनर्जीज रहते हुए दिख रही हैं। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए शेयर द लव का कार्ड है। तो देखिए, हम सब के ही पास लव होता है, हम सब लोग ही ह्यूमन बीइंग्स हैं, ह्यूमन बीइंग्स कहीं लव को ही रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम्स या एट टाइम्स हम उस लव को शेयर नहीं करते, हम अपनी फीलिंग्स को नहीं एक्सप्रेस करते हैं। हम कहीं you know बहुत सारी बातें अपने लव्ड वन से कहना तो चाहते हैं या एट टाइम्स प्रोफेशनल फ्रंट में अपने कुलीग से भी कहना चाहते हैं, लेकिन कहते नहीं हैं। और यहाँ पर ये कार्ड आपको यही मैसेज दे रहा है कि जो भी लव आप किसी के लिए भी फील कर रहे हैं उसको ज़रूर शेयर करें, उसको ज़रूर एक्सप्रेस करें, अपने तक ही नहीं रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए द मून का कार्ड है, इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फाइनेंशियल एंड मटेरियल चेंजेस। और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह सकते हैं। अब इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना, क्योंकि मैंने बहुत ज़ोर देकर कहा छोटे मोटे इश्यूज़। ये Weekly रीडिंग है, माइनर आर्काना का कार्ड है, ऐसे में कोई बड़े मसले नहीं होते हैं जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में you know again कहूँगी छोटे मोटे इश्यूज़ होते हैं, वही इस वीक रह सकते हैं। जैसे कि पेमेंट डिले हो गई, जितना प्रॉफिट, जितना मुनाफा आप एक्सपेक्ट कर रहे थे, आपको इस वीक लग रहा है कि भाई उतना मुनाफा आपको नहीं मिलेगा। किसी को उधारी दी हुई थी और आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इस वीक आपको वो पैसे वापस कर देंगे, तो इस वीक आपको पैसे वापस नहीं मिल रहे हैं। और देखिए, जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा इसी तरीके के मनी पैसे से रिलेटेड मसले रह सकते हैं। इक्का दुक्का लोगों के लिए मनी पैसे से रिलेटेड नुकसान भी हो सकता है। तो देखिए, इस कार्ड का मैसेज आपके लिए यही है कि मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड या फिर मनी पैसे से रिलेटेड कोई रिस्क ना लें, बहुत सेफ सिक्योर होकर चीज़ों को डील करें। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि किसी कोवर्कर, कुलीग या फिर अदरवाइज़ भी आप किसी से कोई सपोर्ट, कोई कोऑपरेशन एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो इस वीक आपको उस तरीके का एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स उनकी तरफ से नहीं मिलता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए शेडो का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि पर्सनल फ्रंट में किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही फियर, इनसिक्योरिटी रह सकता है, एक कंफ्यूजन रह सकती है।
और देखिए राइडर वैट के कार्ड्स में ये मून कार्ड है और मून कहीं माइंड को रिप्रेजेंट करता है। और मैंने हमेशा कहा है कि हमारा माइंड बहुत बहुत फर्टाइल होता है नेगेटिव थॉट्स के लिए। एक नेगेटिव थॉट आता है और ये नेगेटिविटी मल्टीप्लाई होनी शुरू हो जाती है। तो इस वीक आपने खास ख्याल रखना है कि कोई भी नेगेटिव थॉट आए तो आपने तुरंत उसको कहना है रिकॉल, कैंसिल, डिलीट। यहाँ पे फंडा यही है कि उस नेगेटिव थॉट को, उस नेगेटिव एनर्जी को हमने यूनिवर्स तक नहीं जाने देना है। जैसे ही हम कहते हैं रिकॉल, यानी कि हमारे माइंड में थॉट आया, हमने उसको वापस बुला लिया, कैंसिल कर दिया एंड डिलीट कर दिया। तो देखिए इस तरीके से आप अपने थॉट्स को ऑब्जर्व करेंगे, सेल्फ टॉक को ऑब्जर्व करेंगे, रिकॉल, कैंसिल, डिलीट करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज को बेहतर करेंगे। नहीं तो फिर आप थोड़े से या फिर काफ़ी परेशान हो सकते हैं, क्योंकि एक्सटर्नल फ्रंट में जो भी हमारी लाइफ में हो रहा हो उसको लेकर हम इंटरनली खुद को क्या कहते हैं वही डिट-, वही डिटर्मिन करता है कि हम उस सिचुएशन में कितने परेशान होंगे, कितना you know हम उस सिचुएशन को पॉजिटिवली मैनेज करेंगे। तो इस चीज़ का ख्याल ज़रूर रखें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए क्लैरिटी ऑफ बिलीफ का कार्ड है। तो बहुत क्लियर मैसेज है कि जितना आप लॉजिकली चीज़ों को डील करेंगे, आप माइंड से चीज़ों को डील करेंगे, आप क्लैरिटी रखेंगे, उतना ही इस वीक में जो भी इश्यूज मसले हैं उनको आप बहुत पॉजिटिवली सॉर्ट आउट कर पाएंगे। क्योंकि देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए बहुत ग्रेट एनर्जीज, बहुत ग्रेट चीज़ें नहीं रहती हुई दिख रही हैं। और ऐसे में बहुत इंपॉर्टेंट होता है सबसे पहली चीज़ कि हम क्लियर हों कि हम क्या कर रहे हैं। कितनी बारी हमारा गोल जो भी होता है हम उसके साथ अपने एक्शंस को नहीं अलाइन कर रहे होते हैं, यानी कि हम चाह कुछ और रहे होते हैं, हम कर कुछ और रहे होते हैं और इसीलिए हमारी लाइफ में हो भी कुछ और जाता है। और जब हम बहुत क्लियर होते हैं कि भाई हम क्या चाहते हैं लाइफ से और उसी के अकॉर्डिंग हम एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हैं, तो फिर हम बियॉन्ड द पॉइंट परेशान नहीं होते हैं। तो फिर से कहूँगी, क्लैरिटी रखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और इनफैक्ट देखिए नॉलेज पावर नहीं होती है, क्लैरिटी रखना किसी भी सिचुएशन में अपने गोल के साथ, अपने मकसद के साथ, अपने एक्शंस, अपने इनिशिएटिव्स को अलाइन, अपने एक्शंस, अपने इनिशिएटिव्स को अलाइन करना बहुत हमें पावर देता है, बहुत हमें एक सिक्योरिटी, स्टेबिलिटी देता है। तो देखिए आप इस गाइडेंस को भी फॉलो करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज को आप बेहतर कर पाएंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सजिटेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है इमोशनल विड्रॉल, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में वो एक हैप्पीनेस, वो एक जॉय आप नहीं महसूस कर रहे हैं। जो भी हो रहा है या फिर आप कर रहे हैं वो एक सेटिस्फेक्शन आपको नहीं मिल रही है। अब देखिए इसके लिए सब कैंसेरियंस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। और यहाँ पे देखिए मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड आपको गेन फ़ायदा नहीं हो रहा है। कुछ के लिए हो सकता है, कुछ के लिए नहीं भी हो सकता है। और यहाँ पर देखिए रीज़न आपकी डिससेटिस्फेक्शन का यही रहता हुआ दिख रहा है कि आप कहीं चीज़ों को एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं। होता है ना, जिस चीज़ के लिए हम बहुत पैशनेट हैं, जिस चीज़ को लेकर हम बहुत एक एक्साइटमेंट महसूस कर रहे हैं, करते हैं, वो चीज़ हम नहीं कर रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए अगर मनी पैसा आपको एक्साइटमेंट, एंथुजियाज्म देता है तो मनी पैसे से रिलेटेड इश्यूज रह सकते हैं। अब सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर कर सकती हैं, लेकिन फिर से कहूँगी एक डिससेटिस्फेक्शन आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि भाई सब कुछ छोड़ छाड़ के ना कहीं दूर चले जाओ। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि किसी चीज़ को छोड़कर आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं, बढ़ रहे हैं। यहाँ पर कुछ के लिए जॉब हो सकती है, कुछ के लिए टीम, कुछ के लिए प्रोजेक्ट, कुछ के लिए जगह, कुछ के लिए आपके काम करने का तरीका, अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको छोड़कर आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं, नहीं बढ़ पा रहे हैं या फिर बढ़ भी रहे हैं। अगेन जो भी सिचुएशन रह रही है वो हैप्पीनेस, जॉय आप नहीं महसूस कर पा रहे हैं। अब इस चीज़ को सुन के परेशान नहीं होना, क्योंकि ये ज़िंदगी है। हमेशा ही हम हर चीज़ को लेकर या फिर जो भी हो रहा है उसको लेकर एक सेटिस्फेक्शन, हैप्पीनेस महसूस करें, ये पॉसिबल नहीं होता है। कभी हम बहुत ग्रेट फील करते हैं, कभी इतना ग्रेट नहीं फील करते हैं। तो ये वो हफ्ता है जहाँ पे आप चीज़ों को लेकर उतना ग्रेट नहीं फील कर रहे हैं। ऐसे में बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप कॉन्शियस एफर्ट करके खुद को मोटिवेट करें, एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट लेकर आएँ, अपने गोल्स को लेकर क्लियर हों। और जब आप ऐसा करते हैं तो फिर इन्हीं एनर्जीज में से खुद को बाहर निकाल पाते हैं और बेटर भी फील करते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए मेंटल कॉन्फ्लिक्ट का कार्ड है। बहुत क्लियरली ये कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को लेकर स्पेसिफिकली या फिर ओवरऑल ही मन में एक दुविधा चल रही है, मन में एक उलझन रह रही है, एक कॉन्फ्लिक्ट रह रही है। अब देखिए कॉन्फ्लिक्ट का रीज़न सब कैंसेरियंस के लिए डिफर करेगा, लेकिन ये दो नंबर का कार्ड है और दो नंबर का कार्ड कहीं डिसीजंस, चॉइसेस की बात करता है। तो हो सकता है कोई डिसीजन, कोई चॉइस आपको लेना है, आप नहीं ले पा रहे हैं, आप हाँ बोलते हैं तो आपको लगता है ना बेहतर है, आप ना बोलते हैं तो आपको लगता है हाँ बेहतर है, और इसी कश्मकश में आप इस वीक रह रहे हैं। और देखिए फिर से कहूँगी, ये पर्सनल फ्रंट की एनर्जी ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं और इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ वो एक एक्शन, वो एक इनिशिएटिव जो आपको लेना चाहिए आप नहीं ले पा रहे हैं। इन द प्रोसेस हो सकता है कि आप बहुत सारी चीज़ों को देख के अनदेखा कर रहे हैं, सुन के अनसुना कर रहे हैं। तो देखिए ये कार्ड दो तीन मैसेजेस आपको देता है। सबसे पहली चीज़ कि आप एक क्लैरिटी लेकर आएँ और जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत है वो आप ज़रूर लें और आप चीज़ों को अनदेखा ना करें, अनसुना ना करें, क्योंकि देखिए जब हम ऐसा करते हैं तो हम एक टेम्पररी you know peace अपने लिए लेकर आते हैं या टेम्परेरीली चीज़ों को अवॉइड कर पाते हैं। हमें लगता है कि हम ऐसा करके अपनी लाइफ को इजी कर रहे हैं, बट बैक एंड में ये चीज़ें एक्युमुलेट होती रहती हैं, बढ़ती रहती हैं और एक टाइम आता है जब हम इनको चाह कर भी अवॉइड नहीं कर पाते हैं और तब तक ये इतनी बड़ी हो चुकी होती हैं कि फिर हमसे मैनेज नहीं होती हैं, फिर हमसे you know चीज़ें सॉल्व नहीं होती हैं और हम चीज़ों को अननोइंगली अनइंटेंशनली कॉम्प्लिकेट करते हैं। तो देखिए कोई भी चीज़ अगर आपको ठीक नहीं लगे, इमीडिएट एक्शन लें उसको सॉल्व करने के लिए, उसको रिजॉल्व करने के लिए। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है ओपन अप, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक किसी भी चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही आप रिजिड हो रहे हैं, फिक्सेटेड हो रहे हैं, आप अपने आप को अपॉर्चुनिटी से या फिर किसी कनेक्शन से, किसी रिलेशनशिप से क्लोज कर रहे हैं, यानी कि आप उनको अवॉइड कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं, तो ऐसा आप बिल्कुल भी ना करें। जो अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं आप ओपन माइंडेड से उनको देखें और कोई इंसान अगर आपसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं या फिर कोई इशू, कोई मसला किसी रिलेशनशिप में रहा और वो रिकनसाइल करना चाह रहे हैं, तो आप इन चीज़ों को अवॉइड ना करें, इग्नोर ना करें। थोड़ा सा आप नई चीज़ों को लेकर ओपन अप हों, नई अपॉर्चुनिटीज़ को लेकर ओपन अप हों। नटशेल में आप बहुत रिजिड, फिक्सेटेड, स्टबर्न, ज़िद्दी किसी भी चीज़ के लिए ना हो, थोड़ा सा आप फ्लेक्सिबल ज़रूर रहें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Aries साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red maroon इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें ये कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है मटेरियल हार्वेस्ट, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से आपको गेन फ़ायदा हो रहा है, या फिर पीछे आपने किसी चीज़ को लेकर या ओवरऑल ही एफर्ट किया, मेहनत करी, उसका एक पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिल रहा है, या फिर पीछे जो भी आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिला, पॉजिटिव आउटकम मिला, गेन फ़ायदा हुआ, उसको आप इस वीक एंजॉय कर रहे हैं। अब एंजॉय करने का तरीका सबके लिए डिफर कर सकता है, लेकिन मटीरियल हार्वेस्ट का कार्ड कहता है कि शायद आप थोड़ा सा खर्चा कर रहे हैं और कुछ के लिए हो सकता है कि कोई बड़ी परचेज़ आप बहुत टाइम से करना चाह रहे थे, इस वीक आपको लग रहा है कि भाई करना बनता है क्योंकि वो फ़ायदा आपको हुआ है जो बहुत टाइम से आप चाह रहे थे या फिर जिसके लिए बहुत टाइम से आप एफर्ट कर रहे थे। कुछ के लिए हो सकता है आप अपने you know office को या फिर जिस भी जगह पे आप काम करते हैं उसको और ब्यूटीफाई कर रहे हैं। ब्यूटीफाई करने का तरीका सबका डिफ़र कर सकता है। कुछ के लिए हो सकता है सिंपली आप बहुत प्लांट्स लगा रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है आप रेनोवेट कर रहे हैं। तो देखिए ओवरऑल ये वीक प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है और कहीं आप चीज़ों को एंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेम्पटेशन का कार्ड है। अब देखिए टेम्पटेशन के लिटरल मीनिंग को देखें तो कहीं एक बहुत ज़बरदस्त अट्रैक्शन, मतलब इतनी ज़्यादा अट्रैक्शन है कि आप अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा उस चीज़ की तरफ खिंचे हुए जा रहे हैं। और जब भी भी ऐसी एनर्जीज होती हैं हम परेशान ही होते हैं, क्योंकि देखिए टेम्पटेशन कहीं एक नेगेटिव एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है और नेगेटिव एनर्जी पॉजिटिव एनर्जी नहीं लेकर आती है। टेम्पटेशन का मतलब किसी लेवल पे ग्रीड भी होता है। ग्रीड का मतलब और चाहना, ग्रीड का मतलब हमें सेटिस्फेक्शन नहीं है, हमें तसल्ली नहीं है। अब देखिए ये एनर्जीज़ के लिए सब लियोस के लिए डिफरेंट सिचुएशंस रहेंगी। कुछ के लिए रिलेशनशिप से रिलेटेड रह सकता है। आप अपने लव्ड वन, ये लव्ड वन कोई भी हो सकते हैं, उनका ज़्यादा प्यार चाह रहे हैं, ज़्यादा अटेंशन चाह रहे हैं, उनका ज़्यादा टाइम चाह रहे हैं, उनका ज़्यादा एक you know presence चाह रहे हैं। और जब हम अगेन कहूँगी किसी भी चीज़ के लिए और ज़्यादा और ज़्यादा चाहते रहते हैं, हम बहुत परेशान होते हैं। यहाँ पर कुछ के लिए मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें भी हो सकती हैं जिनको लेकर बहुत एक टेम्पटेशन आप महसूस कर रहे हैं, आप और ज़्यादा और ज़्यादा चाह रहे हैं। ऐसे में हम एक्स्ट्रा एफर्ट करते हैं, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव लेते हैं, जितना हमें नहीं लेना चाहिए उससे भी ज़्यादा लेते हैं और फिर से कहूँगी एक तसल्ली नहीं रखते हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप एफर्ट ना लें, आप ज़रूर एफर्ट लें, लेकिन मॉडरेशन में लें, एक बैलेंस तरीके से लें। खाने में नमक सबसे अहम होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि किसी भी सब्जी में अगर एक चम्मच नमक डलना है, हम दस चम्मच नमक डालेंगे तो वो सब्जी ज़्यादा टेस्टी हो जाएगी। जितना हम प्रोपोर्शन से ज़्यादा नमक डालते रहेंगे उतना ही वो सब्जी ख़राब होगी। इसी तरीके से जितना एफर्ट की रिक्वायरमेंट है या फिर जितना एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड है, आप उतना ही लें, थोड़ा बहुत ज़्यादा लेते हैं कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जब आप किसी भी चीज़ को ओवर कर देते हैं, वो चाहे जितनी भी अच्छी चीज़ हो, हम उस चीज़ को ख़राब करते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। ईगो इश्यूज़ हो सकते हैं, इसको भी आप ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, यानी कि आपको लगे कि भाई ईगो की वजह से चीज़ें ख़राब हो रही हैं तो उसको अगेन चेक करके करेक्ट करें। सरेंडर मोड में रहें, अपना एफर्ट करें, अपनी मेहनत करें। आउटकम का बहुत ज़्यादा एक आउटकम से बहुत ज़्यादा एक अटैचमेंट ना रखें या फिर आउटकम पे बहुत ज़्यादा फोकस ना करें। ऐसा करेंगे इस वीक एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे, लेकिन कहीं आप बैलेंस नहीं मेंटेन कर पाए तो फिर आप परेशान हो सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए डिटैच का कार्ड है। तो देखिए जो मैं अभी आपको कह रही थी ना, वही कहीं गाइडेंस का कार्ड भी आपको मैसेज दे रहा है कि आपने अपना कर्म करना है, अपना एफर्ट करना है और कहीं आउटकम से या फिर किसी भी चीज़ से ओवर एक अटैचमेंट नहीं रखनी। मैं क्यों कह रही हूँ ओवर अटैचमेंट नहीं रखनी, क्योंकि देखिए हम ह्यूमन बींग्स हैं, हम बिल्कुल डिटैच तो किसी चीज़ से हो ही नहीं सकते हैं, लेकिन हम you know इतना ज़रूर ख्याल रखें कि एक डिटैच्ड अटैचमेंट रखें। फिर से कहूँगी ओवर अटैच ना हो। और जब हम ऐसा कर पाते हैं तो कहीं हम चीज़ों को बेहतर करते हैं, जब नहीं कर पाते हैं तो बहुत परेशान होते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Libra साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फुलफिलमेंट ऑफ विशेज़। और देखिए इस कार्ड के लिटरल मीनिंग को देखें तो किसी विश, किसी डिज़ायर के पूरे होने की बात करता है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि सभी वर्गोज़ की विशेज़, डिज़ायर्स पूरी हो रही हैं, बट डेफिनेटली कुछ वर्गोज़ की कोई ना कोई विश, कोई ना कोई डिज़ायर इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड पूरी होती हुई दिख रही है। अब यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि कोई बहुत बड़ी विश हो, छोटी मोटी विशेज़ भी इस वीक आपकी पूरी हो सकती हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी आपकी विश है, डिज़ायर है प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड, आप उस पर बहुत फोकस कर रहे हैं, आप उस पर बहुत अटेंशन दे रहे हैं। कितनी बारी होता है ना कि हम सबसे पहली चीज़ अपनी विशेज़, डिज़ायर को एक्नॉलेज ही नहीं करते, हमें ऐसे लगता है कि पता नहीं पूरी होगी नहीं हो रही होगी, और हम कहीं उस पर उतना अटेंशन नहीं देते हैं। और जब हम कोई भी एक्शन, इनिशिएटिव अपनी विशेज़, अपनी डिज़ायर्स के डायरेक्शन में लेते हैं तो एक हैप्पीनेस, एक जॉय महसूस होती है। और जब पूरी होती है विश तब तो होती ही होती है। तो जो भी सिनेरियो रहे, एक हैप्पीनेस, एक जॉय, एक सेटिस्फेक्शन अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए ये हैप्पीनेस का सोर्स कहीं मनी, पैसा नहीं रहता हुआ दिख रहा है।
मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मनी पैसे से रिलेटेड चीज़ें ठीक ठाक नहीं रहेंगी, ठीक ठाक रह भी सकती हैं, नहीं भी रह सकती हैं, लेकिन फिर से कहूँगी वो सोर्स आपकी हैप्पीनेस का नहीं रहता हुआ दिख रहा है। सोर्स ऑफ हैप्पीनेस आपकी विशेस, आपकी डिज़ायर है और जो भी काम आप कर रहे हैं उसको करने से जो एक इंजॉयमेंट मिलती है, जो एक you know passionate energies आप महसूस करते करते हैं, वो कहीं you know source of happiness रहता हुआ दिख रहा है। कुछ वर्गोस के लिए हो सकता है कि ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही है। अब इसके लिए भी सब वर्गोस के लिए डिफरेंट सिचुएशंस रहेंगी। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कोई इवेंट है, कुछ के लिए हो सकता है कि अपने कोवर्कर्स, अपने कोलीग्स के साथ आप किसी चीज़ को सेलिब्रेट कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आपकी मीटिंग किसी ईटिंग जॉइंट पे, रेस्टोरेंट या फिर इस तरीके की जगहों में है जहाँ पे आप काम तो कर रहे हैं, साथ ही साथ कहीं ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग भी रह रही है। तो जो भी हो रहा हो, कहीं फिर से कहूँगी ओवरऑल एक हैप्पीनेस, जॉय आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए डिसकंटेंट एंड बोर्डम का कार्ड है। तो देखिए एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज आपके पर्सनल फ्रंट में रह रही हैं। जहां प्रोफेशनल फ्रंट में देखा हमने कि हैप्पीनेस, जॉय है, वहीं पर्सनल फ्रंट में आप बहुत डीमोटिवेटेड किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही महसूस कर रहे हैं और कहीं एक बोर्डम रहता हुआ दिख रहा है, एक डिससेटिस्फेक्शन रहती हुई दिख रही है। अब देखिए जब भी ये कार्ड आता है तो इसका मतलब यही होता है कि आपके आसपास सब चीज़ें ठीक-ठाक हैं, यानी कि कुछ भी ऐसा नहीं है कि मेजर इशू है, प्रॉब्लम है, मसला है, लेकिन सब चीज़ों के ठीक-ठाक होने के बावजूद भी किसी चीज़ को आप उस तरीके से एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं, किसी चीज़ में आपका मन नहीं लग रहा है, किसी चीज़ पे आप फोकस नहीं कर पा रहे हैं और कहीं you know बहुत अंदर से बुझा-बुझा सा मन है, बुझा-बुझा सा दिल है और कहीं इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी एक डिसकंटेंटमेंट, एक डिससेटिस्फेक्शन रह रहा है। और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप कुछ तो करें जिससे कि आप अपने गोल, अपने मकसद को लेकर मोटिवेटेड फील करें, एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट रहे। क्योंकि देखिए जब तक वो स्पार्क नहीं है, वो फायर नहीं है, वो एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट नहीं होता है, तब तक हम अपने गोल, अपने मकसद को नहीं पा पाते हैं, तब तक एक हैप्पीनेस, एक इंजॉयमेंट भी नहीं हम महसूस कर पाते हैं। और जब हम बहुत टाइम तक किसी एनर्जीज़ में रहते हैं तो हम इन्हीं एनर्जीज़ में और डीप जाते जाते हैं। एक टाइम आता है कि इसमें से निकलना भी मुश्किल हो जाता है। तो अगर इसी वीक आप ऐसा महसूस कर रहे हैं या फिर काफ़ी टाइम से ऐसी एनर्जीज़ हैं, जो भी हो, जितनी जल्दी से जल्दी आप इस एनर्जीज़ में से खुद को बाहर निकालेंगे उतना ही आपके लिए बेहतर रहेगा।
एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए नर्चर का कार्ड है और ये कार्ड कहीं you know grounding की बात करता है। ये कार्ड कहीं बहुत ही प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील करने की बात करता है। साथ ही साथ जो चीज़ें आपकी लाइफ में अच्छी हैं उन पे फोकस करके उनको एंजॉय भी करने की बात करता है। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Gemini साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्राज आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है इमोशनल लॉस और बहुत क्लियरली ये कार्ड कहता है कि इस वीक आप इमोशनली लो फील कर रहे हैं। अब सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए ये कार्ड कहता है कि कहीं you know कुछ चीज़ें या तो आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं या फिर जो चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं आप उन पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे इमोशनल लॉस लिखा हुआ है, यानी कि मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड आपको लॉस नहीं होता हुआ दिख रहा है, लेकिन फिर से कहूँगी कि कुछ चीज़ें आपको बॉदर कर रही हैं, परेशान कर रही हैं, उसको लेकर आप कहीं लो फील कर रहे हैं। और जब भी ऐसी सिचुएशन आती है तो हम यही कहते हैं कि थोड़ा सा एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। कहीं you know जो चीज़ें अच्छी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में चल रही हैं उन पे फोकस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और जब हम ऐसा करते हैं तो कहीं अपनी एनर्जीज़ में एक शिफ्ट लेकर आते हैं और एक्सटर्नल फ्रंट में भी चीज़ों को बेहतर करते हैं, क्योंकि जैसे ही हम इमोशनली लो फील करते हैं, एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में आते हैं, हम नेगेटिव एनर्जी में वाइब्रेट करना शुरू कर देते हैं और कहीं यूनिवर्स से भी वैसी ही एनर्जीज़ हम अट्रैक्ट करना शुरू करते हैं। और छोटी-मोटी चीज़ें जो एक्सटर्नल फ्रंट में ख़राब हो रही होती हैं, हम नेगेटिव एनर्जी की वजह से उनको और ज़्यादा ख़राब करते हैं। तो नटशेल में आपके लिए इस कार्ड का मैसेज यही है कि हो सकता है कुछ चीज़ें आपके हिसाब से ना चल रही हों, कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई नुकसान आपको हो रहा हो, जो भी एक्सटर्नल फ्रंट में हो रहा हो, आपने बहुत ही पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड के साथ चीज़ों को डील करना है। जो चीज़ें आपके प्रोफेशनल फ्रंट में ठीक हैं आपने उन पे फोकस करना है और एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में रख-, रहेंगे तो जो एक्सटर्नल फ्रंट में छोटे-मोटे इश्यूज हैं उनको भी आप पॉजिटिवली डील कर पाएंगे, उनको भी आप सॉल्व कर पाएंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि हो सकता है कुछ चीज़ें आपके पर्सनल फ्रंट में आपको थोड़ा सा प्रेशर दे रही हैं, थोड़ा सा एक स्ट्रेस, थोड़ा सा एक टेंशन दे रही हैं। और देखिए टेंशन और स्ट्रेस से ज़्यादा एक प्रेशर, एक बर्डन आप महसूस कर रहे हैं।
I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में जो फिगर हैं वो कहीं you know किसी एक वजन को अपने ऊपर बहुत ही स्ट्रेंथ के साथ होल्ड कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर इस कार्ड का मतलब आपके लिए यही है कि अपने आप को इमोशनली, मेंटली इतना स्ट्रांग बनाएं कि एक्सटर्नल फ्रंट में जो भी इश्यूज मसले हैं वो आपको बियॉन्ड द पॉइंट बॉदर ना कर पाएँ, बियॉन्ड द पॉइंट अपसेट ना कर पाएँ। तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए कहीं सिमिलर सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं और दोनों ही फ्रंट्स में कहीं इमोशनली खुद को स्ट्रांग बनाना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। देखिए जब ये टेबल वीक होता है, हम थोड़ी सी भी भारी चीज़ रखते हैं टूट जाता है, लेकिन जब ये टेबल बहुत मजबूत होता है तो भारी से भारी चीज़ रखने पर भी इस टेबल को कुछ नहीं होता है। तो हमारा फोकस ये नहीं रहना चाहिए कि भाई एक्सटर्नल फ्रंट में ये क्यों हो रहा है, वो क्यों हो रहा है, ये मसला नहीं होता तो हम ठीक होते। मसले जो भी हों, हम इतने स्ट्रांग हों कि हमें कोई चीज़ बॉदर ही ना कर पाए। और देखिए ये इमोशनल स्ट्रेंथ कहीं स्पिरिचुअल रिलीजियस एक्टिविटीज़ में खुद को इन्वॉल्व करने से आती है और इसीलिए इस कार्ड में स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ रखा हुआ है। तो इस week specifically personal front, in fact देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में भी आप इमोशनली लो फील कर रहे हैं, तो ओवरऑल ही अगर आप स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ में खुद को इन्वॉल्व करते हैं, जिन भी गॉड को आप मानते हैं उनसे रिलेटेड आप रेगुलरली प्रेयर करें या फिर रिलीजियस प्लेस को विजिट करते हैं या जो भी चीज़ आपके लिए वर्क करती है, सिंपली घर में पाँच दस मिनट मेडिटेशन करना या फिर मंत्रा चांटिंग करना, अगेन जो भी चीज़ वर्क करती है उसको आप ज़रूर करें। और कभी-कभी, कभी-कभी नहीं मैं कहूँगी, मेरे लिए तो हमेशा ही वर्क करता है कोई मोटिवेशनल स्पीकर जिनसे आप कनेक्ट करते हैं उनको सुने, और ऐसी चीज़ें अगर आप करते हैं तो एक इमोशनली आप स्ट्रांग बनते हैं और आपके अंदर एक स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ आती है। जब आप स्पिरिचुअली बहुत स्ट्रांग हो जाते हैं तो यकीन मानिए एक्सटर्नल फ्रंट में जो भी चीज़ें हमारे हिसाब से नहीं चल रही होती हैं वो हमें बिल्कुल भी नहीं बॉदर कर पाती हैं और कहीं स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ के साथ हम एक्सटर्नल फ्रंट की चीज़ों को भी बेहतर कर पाते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए मैनिफेस्ट का कार्ड है, बहुत ही ब्यूटीफुल आप लोगों के लिए मैसेज है। ये कार्ड कहीं आपको रिमाइंड करा रहा है कि जो भी आप चाहते हैं, चाहे वो आपका प्रोफेशनल फ्रंट हो या पर्सनल फ्रंट हो, आपके अंदर वो पावर है, आपके अंदर वो कैपेसिटी है, आपके अंदर वो एक पोटेंशियल है उसको मैनिफेस्ट करने के लिए। तो अपनी इनर स्ट्रेंथ, अपनी इनर पावर को ज़रूर आप रियलाइज़ करें और उसको पॉजिटिवली आप यूटिलाइज भी करें ताकि जो भी आप चाहते हैं उसको आप मैनिफेस्ट कर पाएँ। तो जो मैनिफेस्टेशन पावर हम सब के अंदर होती है उसके लिए ये कार्ड आपको रिमाइंड करा रहा है और कहीं ना कहीं ये कार्ड कह रहा है कि आप मायूस ना हो। आप अगेन मैं कहूँगी अपनी मैनिफेस्टेशन अपनी मैनिफेस्टेशन पावर को जानें और जो चाहते हैं उसको मैनिफेस्ट करें।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पावर, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे चैलेंजेस रह सकते हैं। अब देखिए इस चीज़ को सुन के आपने बिल्कुल भी नहीं परेशान होना, क्योंकि यहाँ पे पावर का कार्ड है, ये कहीं स्ट्रेंथ की बात करता है, ये कहीं will power determination की बात करता है। तो जहाँ एक तरफ ये कार्ड चैलेंजेस, मसलों की बात करता है, वहीं दूसरी तरफ ये कार्ड कहता है कि अगर आपने will power determination के साथ चीज़ों को डील किया, आप डरे नहीं, आप घबराए नहीं। और देखिए इस कार्ड में लॉयन बना हुआ है, लॉयन की तरह चीज़ों को फेस किया तो डेफिनेटली आपको विक्ट्री मिलेगी, डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगा। और यहाँ पे देखिए एक इनर पावर, एक इनर स्ट्रेंथ की ये कार्ड ज़्यादा बात करता है। तो नटशेल में आप will power रखें, डिटर्मिनेशन रखें, बहुत करेजियसली अपफ्रंट होके चीज़ों को डील करें, और अगर ऐसा करेंगे तो ये वीक आपका बहुत अच्छा जाएगा। लेकिन अगर थोड़ा सा भी आपने गिव अप किया, आपने हिम्मत हारी, तो फिर आप परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए बैलेंस का कार्ड है और बहुत क्लियर आप लोगों के लिए मैसेज है कि इस वीक या तो आप बैलेंस रख रहे हैं, और अगर नहीं रख रहे हैं तो फिर से कहूँगी ये कार्ड आपको मैसेज दे रहा है। तो कहीं कोई भी चीज़ ना तो आपने ओवर करनी है, ना ही आपने you know कम करनी है। कितनी बारी होता है ना कि हम ओवर एफर्ट लेते हैं, ओवर चीज़ों में इन्वॉल्व होते हैं, जितना कर सकते हैं उससे ज़्यादा चीज़ों पे फोकस करते हैं, और कितनी बारी हम एकदम से बैक सीट ले लेते हैं, और दोनों ही सिनेरियो में कहीं हम अपने गोल मकसद को नहीं पा पाते हैं या फिर चीज़ों को ख़राब करते हैं। तो बहुत मॉडरेट तरीके से बैलेंस रखते हुए आप चीज़ों को या तो डील कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं तो ऐसा करने के लिए ये कार्ड आपको कह रहा है। और इस वीक कहीं पीस, सुकून आपके लिए ज़्यादा अहम रहता हुआ दिख रहा है। कितनी बारी होता है ना कि हम अपने पीस और सुकून को साइड में रखते हैं और खुद को ऐसी चीज़ों में इन्वॉल्व करते हैं जो कहीं हमें परेशान कर रही होती हैं, और हम बहुत अननोइंगली, अनइंटेंशनली कर रहे होते हैं। हमें एहसास भी नहीं होता है कि हम जो कर रहे हैं इसकी वजह से कितना एक प्रेशर, कितना एक टेंशन हमें हो रहा है। तो कहीं देखिए इस वीक फिर से कहूँगी आप बहुत पीस, सुकून मेंटेन करना चाह रहे हैं या फिर इन चीज़ों पे ज़्यादा फोकस है। आपको ऐसा लग रहा है कि भाई कोई चीज़ अगर नहीं भी हो रही ना तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मुझे अपना सुकून नहीं ख़राब करना है। तो देखिए बैलेंस तरीके से एक्चुअली हमेशा ही हमें ऐसी एनर्जीज़ रखनी चाहिए, और जब हम ऐसी एनर्जीज़ रख रहे होते हैं, हम कहीं यूनिवर्स पे सरेंडर कर रहे होते हैं, कहीं हम यूनिवर्स पे फेथ कर रहे होते हैं, और कहीं देखिए बैलेंस के हिसाब से देखें तो ये वीक आप लोगों के लिए ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। थोड़ा सा लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, थोड़ा सा माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, कहीं हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को वे करते हुए चीज़ों को डील कर रहे हैं और एट टाइम्स ऐसी एनर्जीज रखना बहुत इंपॉर्टेंट भी होता है। तो नटशल में देखिए पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड ये वीक ठीक ठाक यानी कि न्यूट्रल रहता हुआ दिख रहा है और प्रोफेशनल में मैंने आपको बताया कि आपके ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करेगा। आप करेजियसली चीज़ों को डील करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन अगर आपने हिम्मत हारी तो फिर आप परेशान हो सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए लिसन का कार्ड है। बहुत क्लियर मैसेज है कि इस वीक आपने सुनना ज़्यादा है, बोलना कम है। मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम इतना ज़्यादा अपनी बातों को कहने में, अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने पे फोकस कर रहे होते हैं कि हमें एहसास ही नहीं होता है कि सामने वाला क्या फील कर रहा है या फिर सामने वाला क्या कहना चाहता है, और हमें नहीं पता लग पाता कि भाई अगेन सामने वाले के मन में क्या है। तो ये देखिए मैंने बहुत एक जेनरिक सा आपको एग्जाम्पल दिया। ब्रॉडर लेवल के लिए ये कार्ड कहता है कि चीज़ों को अच्छे से ऑब्जर्व करें, लिसन करें और अपना इनपुट इतना ना दें। एक्सटर्नल फ्रंट पे जो एक चीज़ें आपको दिख रही हैं उनको समझने पे आप ज़्यादा फोकस करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मरकुरी ग्रह का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए सजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है कॉन्फ्लिक्ट एंड डिफीट। और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो मन में किसी चीज़ को लेकर एक उलझन, एक दुविधा रह रही है, या फिर एक्सटर्नल फ्रंट में छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले रह रहे हैं और इसी वजह से या फिर अदरवाइज भी आपको ऐसे लग रहा है कि आप हार गए या फिर जो एक जीत, जो एक पॉजिटिव आउटकम आप एक्सपेक्ट कर रहे थे, चाह रहे थे, इस वीक आपको नहीं मिलता हुआ दिख रहा है। देखिए मैंने बहुत ज़ोर देकर कहा इस वीक, क्योंकि ये Weekly रीडिंग है, ये आपकी पूरी लाइफ की रीडिंग नहीं है, तो इस चीज़ को सुनकर आपने परेशान नहीं होना है। आपने थोड़ा सा पॉज करके चीज़ों को अच्छे से समझना है कि क्यों ये कॉन्फ्लिक्ट है, क्या इसका सल्यूशन है, कैसे आप इसको ठीक कर सकते हैं, कैसे चीज़ों को आप रिजॉल्व कर सकते हैं। क्योंकि देखिए जिस चीज़ पर हम फोकस करते हैं, जिस चीज़ पे हम ज़्यादा अटेंशन देते हैं, वही चीज़ हमारी लाइफ में बढ़ती रहती है। और जब हम प्रॉब्लम में अपनी लाइफ पे फोकस करते हैं तो प्रॉब्लम ही कहीं बढ़ती रहती है। तो थोड़ा सा पॉज करें और समझें कि इस प्रॉब्लम का सल्यूशन क्या है। और देखिए कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि किसी लव्ड वन से या फिर कोवर्कर कोलीग से आपको बड़ी उम्मीदें थी, आपकी एक्सपेक्टेशन थी और कहीं उनकी तरफ से वो एक रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है और आपको लग रहा है कि भाई ये तो फेयर नहीं है।
तो देखिए ये लाइफ है, छोटी मोटी चीज़ें चलती रहती हैं। कभी you know जो हम उम्मीद करते हैं उस तरीके से चीज़ें होती हैं, कभी नहीं होती हैं। और जब हम इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेते हैं या you know इस चीज़ को हम समझ जाते हैं तो बियॉन्ड द पॉइंट हम परेशान नहीं होते हैं। नटशेल में देखिए एक अनफेयर एनर्जीज आप महसूस कर सकते हैं। आपको ऐसे लग सकता है भाई जो आप डिज़र्व करते हैं, करते थे, वो आपको नहीं मिल रहा है। और फिर से मैं आपको कहूँगी ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक के लिए आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। नया वीक नई एनर्जीज लेकर आएगा और हम नेक्स्ट वीक की रीडिंग में देखेंगे कि नेक्स्ट वीक क्या एनर्जीज रहेंगी। हो सकता है बहुत बढ़िया रहें, हो सकता है इतनी बढ़िया ना रहें, लेकिन इस वीक कहीं you know बहुत ग्रेट एनर्जीज नहीं रह रही हैं। ऐसे में आप सरेंडर मोड में रहते हैं, अपनी सेल्फ टॉक को ऑब्जर्व करते हैं, पॉजिटिव सेल्फ टॉक रखते हैं, तो इसी फेज़ को आप बहुत आसानी से, बहुत इजीली निकाल देते हैं। और अगर आप अपनी सेल्फ टॉक को नहीं ऑब्जर्व करते हैं, नेगेटिव सेल्फ टॉक आपकी रहती है, तो फिर इस फेज़ में हम बहुत परेशान होते हैं। इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए पेशेंस एंड प्लानिंग का कार्ड है। तो पर्सनल फ्रंट में जो भी आप कर रहे हैं, जो भी हो रहा है, कहीं बहुत सब्र के साथ, कहीं बहुत you know अच्छे से प्लानिंग करते हुए आप चीज़ों को करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। इस वीक हो सकता है कि पर्सनल फ्रंट में भी कहीं आप एक पॉज लेना चाह रहे हैं या फिर ले रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि भाई इम्पल्सिव होके कुछ भी काम नहीं करना है, जल्दबाजी में कुछ भी नहीं करना है। अच्छे से समझ लें कि जिस भी मकाम पे अभी हैं, यहाँ से कौन सा रास्ता आगे के लिए लेना चाहिए। जो कर रहे हैं उसी तरीके से चीज़ों को आगे करते रहें या फिर यहाँ से राइट टर्न ले लें, लेफ़्ट टर्न ले लें, यू टर्न ले लें, तो कहीं you know इस तरीके की एक एनर्जीज रह सकती हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कोई डिसीजन, कोई चॉइस आपको लेनी है, बहुत सोच समझ के आप ये डिसीजन, ये चॉइस लेना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है इसी वजह से आप थोड़ा सा पीछे मुड़कर देख रहे हैं कि भाई क्या आपने करा जिससे कि आपको एक पॉजिटिव आउटकम मिला, क्या किया जिससे कि आप परेशान हुए। और इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए, इन्हीं सब चीज़ों को ऑब्जर्व करते हुए, सोचते समझते हुए फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन आप डिसाइड करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। तो देखिए बहुत कुछ खास पर्सनल फ्रंट में नहीं हो रहा है और जो भी लोग जल्दबाजी कर रहे हैं उनके लिए बहुत क्लियर मैसेज है कि थोड़ा सा सब्र इस वीक आपने ज़रूर रखना है, थोड़ी सी पेशेंस रखनी है और जो भी करें उसके लिए अच्छे से प्लानिंग आप ज़रूर कर लें। और प्रोफेशनल फ्रंट में मैंने आपको बताया कि बहुत ग्रेट एनर्जीज नहीं है, तो बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन किसी भी इंसान से ना रखें और कहीं पर्सनल फ्रंट में भी यही चीज़ अप्लाई होगी कि बहुत सोच समझ के आप चीज़ों को डील करें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए कार्ड है ऑब्जर्व। तो देखिए जो मैंने आपको अभी कहा वही गाइडेंस का कार्ड भी आपको मैसेज दे रहा है कि आपने जल्दबाजी नहीं करनी है, आपने इम्पल्सिव नहीं होना है, अच्छे से चीज़ों को समझना है। इनफैक्ट थोड़ा सा अपना नज़रिया बदल के भी चीज़ों को देखने की कोशिश करनी है, चीज़ों को समझने की कोशिश करनी है। कभी-कभी क्या होता है ना, हम एक ही तरीके से चीज़ों को देख रहे होते हैं तो हम जो दूसरा एक एंगल होता है, दूसरा एक पर्सपेक्टिव होता है, उसको नहीं देख पाते और ऐसे में हमारी अंडरस्टैंडिंग बड़ी लिमिटेड होती है, हम राइट डिसीजंस, राइट चॉइसेस नहीं ले पाते हैं। लेकिन जब हम दूसरा भी पहलू देखते हैं, दूसरे भी you know perspective से चीज़ों को समझते हैं, तो हमारा एक ब्रॉडर अंडरस्टैंडिंग होती है और हम बेटर डिसीजन, बेटर चॉइसेस ले पाते हैं। तो इस चीज़ का भी ख्याल आप इस वीक ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मरकुरी ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था सजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द वेटिंग गेम और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में किसी चीज़ का इंतज़ार या तो आप कर रहे हैं या फिर आपको करना पड़ेगा, यानी कि कोई भी आउटकम, कोई भी रिजल्ट अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो इस वीक आपको नहीं मिलता हुआ दिख रहा है। बहुत क्लियरली अगेन ये कार्ड कहता है द वेटिंग गेम, यानी कि आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, आपको पेशेंस रखनी पड़ेगी, आपको सब्र के साथ चीज़ों को डील करना पड़ेगा या फिर सब्र रखना पड़ेगा। अब देखिए थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप पहले से ही किसी फ़ोन कॉल, ईमेल, मैसेज का वेट कर रहे हैं या फिर जो भी आप करना चाहते हैं उसके लिए राइट टाइमिंग का वेट कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत एफर्ट कर रहे हो और आपको लग रहा है बस वो आउटकम आपको मिल जाए, बस वो रिजल्ट आपको मिल जाए, तो इस वीक नहीं मिलता हुआ दिख रहा है। देखिए मैंने बहुत जोर देकर कहा इस वीक, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है। नया वीक नई एनर्जीज लेकर आएगा। नए वीक की रीडिंग में हम देखेंगे कि क्या एनर्जीज रहेंगी। हो सकता है आपका इंतज़ार ख़त्म हो जाए, हो सकता है अभी थोड़ा सा और इंतज़ार करना पड़े, तो अगले वीक की बात अब हम हम अभी नहीं करेंगे। इस वीक तो आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। और देखिए एक मैसेज जो ये कार्ड देता है कि बहुत ही सब्र, बहुत ही पेशेंस के साथ आप चीज़ों को डील करें, आप बिल्कुल भी इम्पल्सिव ना हो, बिल्कुल भी जल्दबाजी किसी भी चीज़ के लिए ना करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए होप का कार्ड है। तो देखिए होप बहुत ही एक पॉजिटिव एनर्जी होती है, क्योंकि जब या जिस दिन हम होप छोड़ देते हैं या फिर हमारी होप ख़त्म हो जाती है, उस दिन हमें ऐसे लगता है कि सब कुछ ख़त्म हो गया। और जब तक हमारी होप, जब तक हमारी उम्मीद कायम होती है, तब तक हम लोग फॉरवर्ड करते रहते हैं, तब तक हम बेटर फील करते हैं। तो पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप ना उम्मीद हुए या फिर नहीं भी हुए तो बहुत you know hopeful चीज़ों को लेकर आप रहते हुए दिख, दिख रहे हैं। बहुत एक पॉजिटिविटी रहती हुई दिख रही है। पीछे कंफ्यूजन थी, आपको समझ में नहीं आ रहा था कि कैसे आप चीज़ों को डील करें, तो इस वीक क्लैरिटी आती हुई दिख रही है। आपको एक डायरेक्शन मिलती हुई दिख रही है। तो ओवरऑल देखिए पर्सनल फ्रंट काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि जब एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड होता है ना तो जो चीज़ें नहीं भी हो रही होती हैं उनको लेकर भी हम मायूस नहीं होते हैं और इसी पॉजिटिविटी के साथ जब हम चीज़ों को डील करते हैं तो हमें एक पॉजिटिव रिजल्ट मिलता है, हम कामयाब होते हैं, हमें सक्सेस मिलती है। तो देखिए कहीं इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। पर्सनल फ्रंट काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। प्रोफेशनल फ्रंट में कुछ भी खराब, कुछ भी गलत नहीं होता हुआ दिख रहा है, बस थोड़ा सा इंतज़ार आपको करना पड़ सकता है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए शाइन का कार्ड है और ये कार्ड भी कहीं एक पॉजिटिव एनर्जी की बात करता है। यहाँ you know ये कार्ड कहता है कि बहुत पॉजिटिविटी के साथ चीज़ों को डील करें और जो भी हो रहा है पर्सनल प्रोफेशनल फ्रंट में कहीं आप शाइन करेंगे, कहीं you know आपको वो एक अप्रिसिएशन, वो एक रिकग्निशन मिलेगी जो आप डिज़र्व करते हैं या फिर जो आप चाह रहे हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएँ कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है ट्रायम्फ सक्सेस और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे मोटे चैलेंजेस, छोटे मोटे इश्यूज रह सकते हैं जो कि किसी लेवल पे आपको परेशान कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं, इस कार्ड में सोड बनी हुई है और सोड यही कहती है कि आप अगर थोड़ा सा भी क्लैरिटी के साथ चीज़ों को डील करेंगे, लॉजिकली चीज़ों को डील करेंगे, माइंड से आप हर चीज़ को देखेंगे, समझेंगे और आप गिव अप नहीं करेंगे, आप will power determination रखेंगे, तो डेफिनेटली जो भी चैलेंजेस हैं उनको आप बहुत ईजीली ओवरकम कर पाएंगे। यानी कि देखिए सक्सेस आपको मिलेगी और इस कार्ड में भी लिखा हुआ है ट्रायम्फ सक्सेस, तो सक्सेस आपको मिलेगी लेकिन एक फाइटिंग स्पिरिट आपको रखनी पड़ेगी। अब यहाँ पे फाइटिंग स्पिरिट का मतलब ये नहीं है कि जो भी आपके कोलीग्स हैं, को वर्कर्स हैं, आप उनके साथ लड़ाई करें। मुझे लगता है मोस्ट ऑफ द टाइम्स जो हमारे नेगेटिव थॉट्स होते हैं, नेगेटिव बिलीफ सिस्टम होता है, उससे हमें लड़ने की ज़रूरत होती है। एक you know लड़ाई, एक युद्ध हमारे अंदर ही चलना चाहिए और ये युद्ध हमारे अगेन मैं कहूँगी नेगेटिव थॉट्स के साथ रहना चाहिए। और अगर हम अपने नेगेटिव थॉट्स पे विजय पा लेते हैं तो फिर एक्सटर्नल फ्रंट में कोई भी चीज़ हमें नहीं हरा पाती, कोई भी इंसान हमें नहीं हरा पाता है। और इस तरीके की एनर्जीज आप ज़रूर रखें, रखेंगे तो डेफिनेटली विक्ट्री आपकी होगी, सक्सेस आपकी होगी। क्योंकि क्या होता है ना, जब एक्सटर्नल फ्रंट में कोई भी चीज़ हमारे हिसाब से नहीं हो रही होती है तो इंटरनली हमारी एक self talk, negative self talk चलनी शुरू हो जाती है और हमें लगता है कि एक्सटर्नल फ्रंट की चीज़ें हमें हरा रही हैं, लेकिन एक्चुअली जो हमारी एक नेगेटिव सेल्फ टॉक चलनी शुरू हो जाती है ये हमें हराती है। तो फिर से कहूँगी, अगर आप जो भी नेगेटिव थॉट्स हैं उनसे लड़ाई करते हैं और अदरवाइज़ भी you know external front में भी अपने लिए स्टैंड्स लेते हैं, आप बहुत ज़्यादा किसी से डरते नहीं हैं, घबराते नहीं हैं, करेजियसली अपफ्रंट होकर चीज़ों को डील करते हैं, तो चैलेंजेस ज़रूर छोटे मोटे रहेंगे, प्रॉब्लम ज़रूर छोटी मोटी रहेंगी, लेकिन आप उनको ओवरकम कर पाएंगे, आपकी सक्सेस, आपकी विक्ट्री भी ज़रूर होगी। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए ट्रुथ का कार्ड है और अगर इस कार्ड को लिटरली देखें तो कहीं you know सच से या तो आप खुद को वाकिफ़ कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, या फिर किसी चीज़ को लेकर सच आप जानना चाह रहे हैं। कितनी बारी होता है ना, हमें ऐसे लगता है कि समझ ही नहीं आ रहा कि क्या हो रहा है, आखिर you know सच क्या है, और इसी क्यूरियोसिटी के साथ हम चीज़ों को डील कर रहे होते हैं। तो लिटरली हो सकता है ऐसी सी एनर्जीज़ हैं, या फिर you know आप थोड़े से क्रिटिकल, थोड़े से जजमेंटल हो रहे हैं, हर चीज़ की गहराई में जाना चाह रहे हैं, हर चीज़ के पीछे का लॉजिक समझना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है डिसीजन चॉइस आपको लेनी है और कहीं ये डिसीजन, ये चॉइस भी लॉजिकली आप लेना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अगेन जो भी आपके लव्ड वंस हैं, क्लोज वंस हैं, उनको लेकर क्रिटिकल जजमेंटल हो रहे हैं। और देखिए हम क्या खुद को जस्टिफिकेशन देते हैं कि भाई ये तो सच है। I understand कि सच हमें बोलना चाहिए, सच के साथ ही हमें खड़े भी रहना चाहिए, बट कभी-कभी क्या होता है ना, अगर सच किसी को नुकसान कर रहा है या फिर you know उस सच को जब हम बहुत ही क्रूड लैंग्वेज में या फिर ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड होकर कह देते हैं, सामने वाला हर्ट हो जाता है, तो भी कहीं वो ठीक नहीं रहता है। तो मैं आपको यही कहूँगी कि आप सच के साथ खड़े रहें, सच का साथ दें, बट इन द प्रोसेस आप थोड़ा सा ख्याल रखें कि आप इतने ज़्यादा ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड तो नहीं हो रहे या फिर क्रिटिकल जजमेंटल तो नहीं हो रहे कि सामने वाले को हर्ट हो रहा है। थोड़ा सा तरीके से अपने सच को पेश करें या फिर अपना सच कहें। एंड अदरवाइज़ you know अगर आप सच को जानना चाह रहे हैं या फिर सच को समझते हुए चीज़ों को करना चाह रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। तो इसी के अराउंड कहीं चीज़ें रहते हुए दिख रही हैं। हो सकता है कि कुछ चीज़ें बड़े ही मिस्टीरियस तरीके से आपके पर्सनल फ्रंट में रह रही हैं, जहाँ पे आपको नहीं समझ में आ रहा कि इसके पीछे का लॉजिक क्या है, इसके पीछे का रीज़न क्या है, वो रीज़निंग आप समझना चाह रहे हैं। तो फिर से कहूँगी इस तरीके की एनर्जीज़ हैं, न्यूट्रल एनर्जीज़ हैं। This is not a negative card, this is a positive card, क्योंकि जो भी चीज़ें हमें सर्व नहीं कर रही होती हैं या फिर जो भी झूठ होते हैं उनको हम अपनी ज़िंदगी से let go करते हैं और हम एक क्लैरिटी लेकर आते हैं और बहुत ही रिफ्रेशिंग तरीके से या फिर नए सिरे से हम चीज़ों को करते हैं। तो इस तरीके की भी एनर्जीज़ आप लोगों के लिए रह सकती हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए वेल डिजर्व्ड रिवॉर्ड का कार्ड है।
तो कुछ के लिए हो सकता है कि जो एक रिवॉर्ड, जो एक प्रेज, एप्रिसिएशन या फिर गिफ्ट आप डिज़र्व करते हैं, आप चाह रहे थे, आपको लगता है ये तो भाई हमारा राइट है, वो आपको या तो मिल रहा है या फिर कैसे मिले उसी से रिलेटेड एक एफर्ट है, उसी से रिलेटेड एक कोशिश है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए पाइसेस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू, आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है डिसरप्शन, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही थोड़ा सा टूटा हुआ, थोड़ा सा बिखरा हुआ आप महसूस कर सकते हैं। और इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना, क्योंकि आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है। और Weekly रीडिंग में कोई बहुत बड़े मसले नहीं होते हैं। सिंपली कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ को लेकर बहुत प्राउड आप फील कर रहे थे, एक गुरूर रह रहा था, तो आपका गुरूर टूट रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप ओवर कॉन्फिडेंट हो रहे थे तो आपका कॉन्फिडेंस टूट रहा है। तो इस तरीके की भी छोटी मोटी चीज़ें टूट सकती हैं। और अगर किसी प्रोजेक्ट पे आप काम कर रहे हैं तो एक पॉजिटिव रिजल्ट, एक पॉजिटिव आउटकम इस वीक आपको नहीं मिलता हुआ दिख रहा है। छोटी मोटी चीज़ें you know again मैं कहूँगी आपको परेशान कर सकती हैं, आपको बॉदर कर सकती हैं, और इसीलिए या फिर अदरवाइज एक फ्रस्ट्रेशन, एक इरिटेशन भी आप महसूस कर सकते हैं। और मैं आपको यही कहूँगी कि बहुत उम्मीदें, बहुत एक्सपेक्टेशन किसी भी चीज़ से इस वीक आप ना रखें, ना तो अपने कुलीग से, ना ही अपने कोवर्कर से, ना ही जो काम आप कर रहे हैं उससे। और जब ऐसी एनर्जीज में रहेंगे तो बियॉन्ड द पॉइंट हर्ट नहीं होंगे। और थोड़ा सा आप you know over confident भी किसी चीज़ को लेकर ना हो, एक गुरूर भी ना रखें। जैसे बोलते हैं ना, बड़े हम्बल होके, बड़े ग्राउंडेड होके, बड़े प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होके अगर आप चीज़ों को डील करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज को बेहतर करेंगे। लेकिन अगर वाइस वर्सा रहा तो फिर आप परेशान हो सकते हैं। एंड कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि किसी you know colleague, co worker के साथ डिसएग्रीमेंट हो रहा है, आपका बॉन्ड, आपका रिलेशनशिप किसी लेवल पे टूट रहा है। और देखिए फिर से कहूँगी ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की एनर्जीज हैं, तो इस वीक ही आप ऐसा महसूस करेंगे। नेक्स्ट वीक हो सकता है चीज़ें बेटर हो जाएं, ये तो डिपेंड करेगा नेक्स्ट वीक के सर्कमस्टांसेस पे। तो सिर्फ और सिर्फ इस वीक के लिए अगेन छोटे मोटे इश्यूज, मसले रह सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए मूविंग ऑन का कार्ड है।
बहुत ही क्लियरली मूविंग ऑन का कार्ड मूवमेंट की बात करता है, शिफ्ट की बात करता है, आगे बढ़ने की बात करता है। अब देखिए मूवमेंट शिफ्ट तो पर्सनल फ्रंट के किसी भी एरिया में या फिर ओवरऑल ही रह रहा है, लेकिन सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सब पाइसेस के लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है आप ट्रैवल कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, या फिर विद इन द सिटी आपका बहुत ज़्यादा एक जगह से दूसरी जगह जाना हो रहा है। और कुछ के लिए हो सकता है पीछे किसी भी चीज़ में आप अटका हुआ महसूस कर रहे थे, स्टक महसूस कर रहे थे, तो इस वीक उसमें से आप बाहर निकल रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है जो भी प्रॉब्लम्स आपको परेशान कर रही थी उनसे आप आगे बढ़ रहे हैं। तो देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा, ब्रॉडर लेवल के लिए मूविंग ऑन का कार्ड कहता है कि एक मूवमेंट है, किसी चीज़ को छोड़कर आप आगे बढ़ रहे हैं। और ज़्यादा ये कार्ड कहता है जो चीज़ आपको परेशान कर रही थी उसको छोड़कर आप आगे बढ़ रहे हैं। और कुछ के लिए अदरवाइज भी रह सकता है, change of place, change of residence, change of you know city, location भी इस वीक किसी न किसी लेवल पे या तो रह रहा है या फिर आप प्लान कर रहे हैं। कोई कनेक्शन भी हो सकता है सिर्फ और सिर्फ इस वीक के लिए आप कहीं नो आगे बढ़ रहे हैं। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप बिल्कुल मूव ऑन कर जाएंगे हमेशा के लिए, क्योंकि ये हमेशा के लिए रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है। तो इस वीक इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए ट्रस्ट का कार्ड है। या तो आप कंप्लीट फेथ, कंप्लीट ट्रस्ट जिस भी गॉड को मानते हैं उन पे रखते हुए चीज़ों को डील कर रहे हैं, या फिर आपके लिए मैसेज है कि इस वीक आप सरेंडर मोड में रहें, एक you know complete faith आप यूनिवर्स पे या अगेन जिन गॉड को आप मानते हैं उन पे रखते हुए चीज़ों को डील करें। Astrology से आप लोगों के लिए चिरौन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of green, yellow इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे थर्सडे एंड वेडनेसडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।